नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 12 जून 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। फर्स्ट फ्रंट पेज पे अगर देखें तो एक तो हम डिस्कस करेंगे G7 ग्रुप से रिलेटेड ये न्यूज़ है। इस इस न्यूज़ को हम इंटीग्रेट करेंगे, एक आर्टिकल आया है Explained page पे उसके साथ में, तो दोनों को एक साथ डिस्कस करेंगे। फ्रंट पेज पे इसके अलावा कोई भी एक ऐसी न्यूज़ नहीं है जिसको डिटेल में देखें, बाकी समरी हम लेंगे ही। फिर पेज नंबर फोर से हम दो न्यूज़ डिस्कस करेंगे। एक तो ये कि 10 करोड़ रुपए का कंपनसेशन देने के लिए सरकार की तरफ से कहा गया है कि जो इटालियन मरीनर्स के द्वारा दो फिशरमैन को मार दिया गया था 2012 में फरवरी में, तो उनके घर वालों को 10 करोड़ रुपए की कंपनसेशन देने के लिए इटली सरकार ने हामी भर दी है, तो उसको लेकर के मुद्दा है, जानेंगे इसमें। इसके अलावा दूसरा, कुलभूषण जाधव का जो केस चल रहा है जिसमें पाकिस्तान में उनको डेथ सेंटेंस दिया जा चुका है और फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के द्वारा जब ये अपनी तरफ से डिक्लेरेशन दिया दिया गया कि भाई पाकिस्तान सरकार जो है वो कुलभूषण जाधव को एक सही तरीके से उनको पूरी अपॉर्चुनिटी दे जिससे कि वो खुद को डिफेंड कर सके, तो उसी मुद्दे पर आर्टिकल है, जानेंगे। इसके अलावा Explained page पे G7 वाली बात तो मैंने पहले बताई दी, और दूसरा हम डिटेल में आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है ये कि महाराष्ट्र में हेरिटेज ट्री का एक कॉन्सेप्ट आया है, किस तरीके से सरकार काम करना चाह रही है, जानेंगे। इसके अलावा लास्ट में वर्ल्ड पेज की भी समरी ले लेंगे, ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है नहीं, G7 वाला है वो हम पहले ही डिस्कस कर लेंगे तो ज़्यादा कुछ जानने की ज़रूरत है नहीं। और अगर इकोनॉमी पेज पे देखें तो इकोनॉमी पेज पर हमारे लिए कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं जिनके बारे में आपको डिटेल पढ़नी है, ठीक है, वो मैं बता दूंगा, ठीक है। अब चलते हैं डिटेल वाले आर्टिकल्स पे। पहले तो हम डिटेल वाले आर्टिकल्स, नंबर टू फिर समरी दूंगा, नंबर थ्री फिर राजस्थान स्पेसिफिक जो न्यूज़ है वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली न्यूज़ है G7 कंट्रीज़ की मीटिंग में इंडिया को भी देखो पार्टिसिपेशन के लिए इनवाइट किया गया है बोरिस जॉनसन यूके के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, और हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इस समिट में पार्टिसिपेट किया, पर बट इन पर्सन पार्टिसिपेशन ना होकर के वर्चुअल पार्टिसिपेशन रहा, वो कोविड नाइन्टीन के चलते यहाँ से जा नहीं पाए। तो पॉइंट यहाँ पर ये है कि अभी क्या फ्रांस ने क्या बैकिंग की है। देखो हमारे यहाँ पर वैक्सीन की शॉर्टेज आने के पीछे एक वजह क्या थी कि जो रॉ मटेरियल रिक्वायरमेंट थी या फिर हम एपीआई एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स की जो कमी थी, उस कमी को पूरा करने को लेकर के हमारे यहाँ पर शॉर्टेज रही, तो उसके चलते वैक्सीन शॉर्टेज आ गई। तो उसी बात को लेकर के अभी फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन ने कहा कि इंडिया जैसे बहुत सारे मिडिल इनकम कंट्रीज़ को बहुत ज़्यादा परेशानी हुई है क्योंकि कुछ एडवांस कंट्रीज़ ने प्रोडक्शन रिलेटेड जो भी रिक्वायरमेंट थी रॉ मटेरियल की, उसको उसकी सप्लाई को ब्लॉक कर दिया। वजह क्या रही, बोलो वो अपने खुद के देश को पहले वैक्सीनेट करवाना चाह रहे थे, तो बोला ये चीज़ बहुत गलत है, हमें एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है। तो इंडिया का स्टैंड जो था ना कि हमें रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट है, वैक्सीन मटेरियल की जो रिक्वायरमेंट है, उसको फ्रांस ने G7 में सपोर्ट किया है।
बाकी देखो एक बिलियन डोसेज का जो किया गया है, फिर फाइनलाइज फाइनल कमिटमेंट की G-7 कंट्रीज़ मिलकर के लगभग एक बिलियन डोजेज सप्लाई करेंगे बहुत सारे कंट्रीज़ को बिना कोई कंडीशन के, वो चीज़ें तो सारी हैं ही। देखो अब बात आ जाती है Explained page पे कि हम क्या देखें, क्या नोटिस करें इस G-7 Summit से। तो बेसिकली इसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को भी अनाउंस इनवाइट किया गया है, जो मैंने आपको बता दिया, वर्चुअली प्रेजेंट रहेंगे 12 से 13 जून के बीच में, मतलब आज और कल। तो ऐसे में एजेंडा क्या है वो आप देखें इस साल का। तो ये सबसे पहले तो G-7 कंट्रीज़ जो हैं वो US, UK, France, Germany, Italy, Canada, Japan, ये सात एडवांस कंट्रीज़ हैं जो कि मेनली यूरोपियन है और जापान ईस्ट एशियन कंट्री है। इसके अलावा यूके के पास में, यूनाइटेड किंगडम के पास में प्रेसिडेंसी है, तो इसके चलते वो ही इनवाइट कर सकता था कि जिन भी कंट्रीज़ को एडिशनली इनवाइट करना चाहे, जैसे कि इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, साउथ कोरिया और साउथ अफ्रीका के जो लीडर्स हैं उनको भी इनवाइट किया गया है गेस्ट कंट्रीज़ के तौर पे। तो ऐसे में ये समिट एक हाइब्रिड समिट है जिसमें फिजिकल अपीयरेंस भी है तो कुछ वर्चुअल पार्टिसिपेशन भी इंश्योर करे, जैसे कि हमारे प्राइम मिनिस्टर वर्चुअली पार्टिसिपेट करेंगे। थीम क्या है लिख लो आप, बिल्ड बैक बेटर। इसमें यूके ने अपनी प्रायोरिटीज़ फिक्स की हैं और वो चार प्रायोरिटीज़ हैं वो आप लिख सकते हो कि किस तरीके से G-7 की एक अब की बार एजेंडा रहेगा काम करने का। फर्स्ट एजेंडा तो है कि कैसे भी करके ग्लोबल रिकवरी इंश्योर की जा सके इस बीमारी को ख़त्म होने के बाद में, और दूसरी अगर फ्यूचर में ऐसी कोई पेंडेमिक आए तो उसको टैकल करने के लिए हम तैयार रहें। दूसरी प्रायोरिटी यहाँ पर रखी जा रही है कि फ्यूचर प्रॉस्पेरिटी को हम इंश्योर करें जिसमें फ्री एंड फेयर ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा हो। तीसरा जो प्रायोरिटी सेक्टर रहेगा that will be climate change को हमें टैकल करना है और प्लेनेट की बायोडाइवर्सिटी को प्रिजर्व करना है। और चौथा जो टारगेट है that is कि शेयर्ड वैल्यूज़ को चैंपियन करना और ओपन सोसाइटीज़ को प्रमोट करना। तो ये चार मेन थीम्स के ऊपर यूके अब की बार अपने इस समिट को कंडक्ट करवा रहा है। तो ऐसे में लीडर से ये एक्सपेक्टेड है कि वो ग्लोबल रिकवरी के लिए और पेंडेमिक से बाहर निकलने के लिए कोशिशें पूरी करें, जिसमें हेल्थ और क्लाइमेट चेंज दो ऐसे ग्लोबल पब्लिक गुड्स हैं, इन पर ज़्यादा मेन फोकस रहने वाला है। फिर सवाल ये आ जाता है कि इंडिया क्या पहली बार G-7 की इस समिट को में पार्टिसिपेट कर रहा है? जी नहीं, नरेंद्र मोदी सरकार के, नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप में हम दूसरी बार पार्टिसिपेट कर रहे हैं। G-7 की 2019 की मीटिंग जिसके प्रेसिडेंट थे फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रो, जो कि उस, उस मीटिंग में भी हम वहाँ पे पार्टिसिपेट कर, करने गए थे गुडविल पार्टनर के तौर पे। अब ये जो मुद्दा है, उस टाइम पे जो पार्टिसिपेशन था हमारे प्राइम मिनिस्टर का, वो उस, उस, उस सेशन में था जिस सेशन में climate, biodiversity and oceans and digital transformation इस थीम के ऊपर बातचीत हुई थी। इसके पहले भी हमारे प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह जी को इनविटेशन मिले हुए हैं और G8 Summit में उन्होंने बहुत पार्टिसिपेट किया हुआ है, ठीक है। अब पांच बार, ठीक है। ऐसे में आप देखो कि G8 और G7 का क्या रिलेशन है, तो देखो G8 G7 दोनों एक ही है, फ़र्क इतना सा ही है कि G8 G7 में कन्वर्ट हो गया मार्च 2014 में जब रशिया ने अपनी तरफ से मिलिट्री के पावर के बेसिस पे क्रीमिया को यूक्रेन से हड़प लिया था, एनेक्सेशन कर लिया था, तो ऐसे में रशिया को एक इंडेफिनिट टाइम के लिए सस्पेंड कर दिया जी एट की पार्ट ग्रुपिंग से, और ये ग्रुप बन के फिर बन गया G-7। अब आप देखोगे कि यूके के प्राइम मिनिस्टर ने जो इनवाइट किया है वो तो है ही, पर यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जब थे तो उन्होंने पहले ही इनवाइट कर दिया था India को। और एक चीज़ उन्होंने ये कही, बोले G-7 है अब आउटडेटेड ग्रुप हो गया, अब ग्लोबल रियलिटी को हमें कंसिडर करना चाहिए और Australia, South Korea, Russia, India, in countries का पार्टिसिपेशन भी इंश्योर होना चाहिए। तो कहने का मतलब ये था ट्रंप का कि G-7 की बजाय अब हमें G10 या G11 grouping बना लेनी चाहिए। पर हुआ क्या, वो आपको पता ही है कि डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन में हार जाते हैं, इसके चलते और दूसरा पेंडेमिक आ जाती है, तो ऐसे में वो आइडिया रह चुका है धरा का धरा, कुछ नहीं हुआ उस पर। ऐसे में यूके का इनविटेशन प्राइम मिनिस्टर मोदी को इनवाइट करना, तो यहाँ पर एक तो पेंडेमिक के चलते हमारे यहाँ से प्राइम मिनिस्टर नहीं जा पा रहे हैं। अब बात आ जाती है कि हमें क्या देखना चाहिए, हमारी एस्पिरेशन या क्या ऑब्जर्व करने वाली बात है। सबसे पहली चीज़ तो प्रेसिडेंट जो बाइडन का अपनी तरफ से इलेक्शन के बाद में फर्स्ट विजिट रहेगा ये यूरोप में, जिसमें अमेरिका इस बैक थीम पे काम कर रहे हैं वो। इसके बाद में वो वहाँ के लीडर्स से बातचीत करेंगे। दूसरी उनकी फिर G-7 के बाद में मीटिंग रहने वाली है नेटो कॉन्क्लेव, जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि मिलिट्री ग्रुप है, जो कि यूएसएसआर के अगेंस्ट में क्रिएट हुआ था, उसके जो मेंबर्स हैं उनके साथ में ब्रसेल्स में मीटिंग होगी। उसके बाद में जिनेवा में रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के साथ में भी दो दिन का मीटिंग, दो दिन बाद में मीटिंग होने वाली है। और आपको ये पता है ही कि जो बाइडन जैसे ही अपनी प्रेसिडेंटशिप को स्टार्ट की थी इन्होंने, तो क्वाड लीडर्स की मीटिंग करवा दी थी, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान, यूएस के लीडर्स ने पार्टिसिपेट किया था। तो पॉइंट क्या आ रहा है, अमेरिका is back. ये दोनों तरीके से कि अमेरिका का ग्लोबल सिनेरियो में जो रोल डिक्लाइन कर रहा था डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंटशिप में, वो बोला फिर से रिवाइव कर लेगा। इसके अलावा जो बाइडन ने क्या अनाउंस किया है वैक्सीन सप्लाई करने के लिए कि यूएस जो है वो 500 मिलियन वैक्सीन डोजेज हैं वो सप्लाई करेगा फाइजर और बायोएनटेक की जो वैक्सीन्स अवेलेबल है। साथ में नो स्ट्रिंग्स अटैच्ड, ये कंडीशन, कहने का मतलब without any condition, no strings attached अगर कहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब विदाउट एनी कंडीशन यूएसए जो है वो 500 मिलियन वैक्सीन डोसेज जो है वो 100 से ज़्यादा कंट्रीज को सप्लाई करेगा। तो कहने का मतलब क्या आ गया कि अब कहीं ना कहीं यूएसए एक्टिव रोल करने के लिए रेडी है और चाहता भी है। दूसरी तरफ आप देख सकते हो चाइना को कंटेन करना एक बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है अभी यूएसए के लिए। तो ऐसे में अपने अलाइज कंट्रीज के साथ में रिलेशन अच्छे करना ज़रूरी है।
दूसरा अगर देखें रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से अगर मीटिंग होती है तो उसमें दो केसेस देखो। अभी चाइना और रशिया की क्लोजनेस बढ़ती चली जा रही है, तो ऐसे में रशिया को अगर चाइना से थोड़ा बहुत भी दूर करने में यूएसए सक्सेसफुल होता है तो यूएसए के लिए चाइना को कंटेन करने में थोड़ा कम चैलेंज आएंगे। दूसरी तरफ अगर यूएसए और रशिया के रिलेशन अच्छे रहते हैं तो इंडिया भी यहाँ पर थोड़ा सा रिलीव्ड फील करेगा, क्योंकि इंडिया जो है वो रशिया से अपनी दोस्ती को बिल्कुल ख़त्म करना नहीं चाहता, चाहे कुछ भी हो। तो ऐसे में हमारे national interest point of view से देखें तो यूएस और रशिया के रिलेशंस अच्छे होने ज़रूरी हैं। तो यही चीज़ है प्रेसिडेंट जो बाइडन के जो डिक्लेरेशन है रिपीटेडली एक कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में काम करना है सारी वर्ल्ड कम्युनिटी को साथ में आकर के, वो चीज़। इसके अलावा सुबह हमने एडिटोरियल भी Discuss किया था कि नया अटलांटिक चार्टर साइन हुआ है अभी यूके और यूएस के बीच में। 80 साल पहले जो चार्टर साइन हुआ था उसमें तो देखो इंडिया का रोल क्या था, एक तरीके से इंडिया उस टाइम पे इंडिपेंडेंस के स्ट्रगल कर रहा था 1941 में, तो उस टाइम पर उस चार्टर में इंडिया के लिए कोई तवज्जो नहीं थी। पर आज इंडिया के रिलेशन आप देखोगे वेस्टर्न कंट्रीज के साथ में कि कितने स्ट्रांग हो रहे हैं, तो ऐसी परिस्थितियों में नए अटलांटिक चार्टर का भी अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस बन जाती है। साथ में रशिया और चाइना दोनों की एक दूसरे की जुगलबंदी जो बन रही है उसको कंटेन करने में भी अटलांटिक चार्टर, जिसमें एक तरफ यूएसए की तरफ से जो बाइडन है तो यूके की तरफ से बोरिस जॉनसन है, तो इनके बीच में ये फाइनलाइज हुआ है। और आप देखोगे ट्रंप की अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी ने कितना डेंट किया था अमेरिका की इमेज को, वो थोड़ा सा रिकवर हो रहा है। फिर बात आ, आ जाती है बाइडन पुतिन मीटिंग को लेकर के, जिनेवा में ये मीटिंग होगी। ये कोई पहली बार नहीं होगा कि रशियन लीडर इस तरीके से एक्सक्लूसिवली मीटिंग करेंगे यूएसए के किसी लीडर के साथ में। इसके पहले यूएसए के प्रेसिडेंट रोनाल्ड रीगन ने भी मिखाइल गोर्बाचेव के साथ में मीटिंग कर रखी है जब सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन ऑलमोस्ट होने ही वाला था। तो एक तरीके से ये कुछ नया नहीं है। इसके अलावा इंडिया का पर्सपेक्टिव क्या है जो हमने देखा, देखो डोनाल्ड ट्रंप का जो कॉन्सेप्ट था ना G-7 को G10 या G11 में कन्वर्ट करना, उसमें क्या इंडिया का एक रोल अच्छा होने वाला था, तो वो तो कहीं ना कहीं इंडिया का खुद का जो आइडिया है ना कि हम ग्लोबल हाई टेबल पे हमारे इंटरेस्ट को रख सकें या बड़ी बड़ी ग्रुपिंग में हमारी बात रख सकें, तो वहां पर डोनाल्ड ट्रंप का जो आइडिया था वो कहीं ना कहीं इंडिया के सपोर्ट में था। पर अभी भी कहीं ना कहीं जो बाइडन भी अगर एंगेजमेंट शुरू करते हैं अपनी, तो इसमें भी आप देखो कि बोरिस जॉनसन ने 10 से 11 कंट्रीज को इन्वाइट किया है, 7 कंट्रीज तो हो गए G-7 के और 4 कंट्रीज और आ गए। तो कहने का मतलब एक्सप्लिसिटली तो हम नहीं देख पा रहे हैं कि हाँ G11 बन रहा है, पर इम्प्लिसिटली अगर आप देखो तो G11 ही है ये जहां पर ये बातचीत हो रही है। फिर बात आ जाती है जो यूएस प्रेसिडेंट है उनकी बातचीत वैक्सीन को लेकर के, शॉर्टेज को लेकर के हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर गए भी थे, तो उनको आश्वासन भी दिया गया है कि हम वैक्सीन अवेल कराएंगे। जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए हैं कमला हैरिस, उनसे भी बातचीत हुई, उन्होंने भी ये कहा कि हम जल्दी आपको सारी चीज़ें अवेल करा देंगे। 25 मिलियन डोसेज की वहाँ पर बातचीत हुई है, वो सारी हो ही गई यूएस। और इधर आप बात करोगे मॉस्को के बीच में अगर बातचीत होती है वॉशिंगटन और मॉस्को के बीच में, तो वो भी इंडिया के लिए रिलैक्सिंग वाली रहेगी। इसी तरीके से आप देख सकते हो कोवैक्स प्रोग्राम में इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेशन भी है, तो यूएसए भी लगातार पार्टिसिपेट करना चाह रहा है। तो ये ओवरऑल चीज़ थी G-7 से रिलेटेड। आगे चलते हैं अब, फिर आ जाती है नेक्स्ट न्यूज़। सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है जिसमें ये था कि जो इटालियन मरीनर्स जो जिन्होंने शूटिंग करके दो केरला के फिशरमैन्स को मार दिया था, तो ऐसी परिस्थिति में उनके वेलफेयर के लिए या उनकी फैमिलीज़ की प्रोटेक्शन के लिए 10 करोड़ रुपए की बात की गई थी कि 10 करोड़ रुपए कॉम्पनसेशन मनी के तौर पे इटली की सरकार के द्वारा देना होगा उन फिशरमैन की फैमिलीज़ को। तो ऐसे में क्या है, सुप्रीम कोर्ट में बात चल रही है कि जो इटालियन फिशरमैन्स हैं या जो मरीनर्स थे जिन्होंने ये पूरा कांड किया, जिसके चलते उन्होंने वो गोली चला करके मार दिया, बोलो उनको आप अब उस केस को, इस केस को हमारे यहाँ पर इंडिया में अब बंद कर दो। इसके पीछे वजह, पीछे वजह ये बताई जा रही है कि वहाँ पर जो अभी हम देखेंगे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो आर्बिट्रे मतलब आर्बिट्रेरी ट्रायल जो हुई थी मध्यस्थता के तौर पे, जिसमें मई 2020 में ये कहा था कि भाई इंडियन गवर्नमेंट का कोई ज्यूरिसडिक्शन नहीं बनता है कि इंडिया के अंदर इन मरीनर्स के खिलाफ कोई केस चले। तो ऐसे में 1982 का जो United Nation Convention on Law of Sea UN clause जो है उसके तहत ये क्लियर कर दिया गया था कि आप जो, ये जो मरीनर्स हैं इनके खिलाफ में जो प्रोसीडिंग होगी वो इटली में ही हो पाएगी। हाँ, ये बात ठीक है कि जो फिशरमैन जिनकी ज़िंदगी जा चुकी है, दो फिशरमैन ने ज़िंदगी खो दी है, तो उनके घर वालों को आपको कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा। तो इटली की सरकार राजी भी हो गई कि 10 करोड़ रुपए हम दे देंगे। तो ऐसी परिस्थिति में वो 10 करोड़ रुपए एक बार सुप्रीम कोर्ट की अभी उसमें है, कह, कह सकते हैं पेट्रोनेज में, उसके बाद में फिर हैंड ओवर करने का आगे प्रोसीडिंग होगी। तो ओवरऑल बात क्या आ गई कि इन फिशरमैन्स के किलिंग के चलते ये जो दो इटालियन मरीनर्स थे जिनके नाम यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, एक तो गिरोने थे, एक लटोरे, तो बोले इनको आप फ्री करो, यहाँ पर इनका केस चलेगा नहीं, अब वहीं पर उनको पनिशमेंट दी जाएगी। अब देखने वाली बात यह आगे क्या होता है, ठीक है। बेंच ने ये कहा है, जो मेन सुप्रीम कोर्ट की बेंच सुन रही है वो, कि 4 करोड़ से, मतलब यहाँ पर बेंच ने ये कहा था कि 4 करोड़ जो है वो उस, कोई छोटा अमाउंट नहीं है वैसे तो, कि जो एंटाइटल्ड फैमिलीज़ हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, पर फिर भी अगर आप इतना होता है तो फिर आगे देखते हैं लीगल आयर कौन है उन फिशरमैन के, उनको फिर उसके हिसाब से पैसे दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपके लिए छोटी सी टास्क है यूएन क्लॉज के बारे में पढ़ना 1982 का, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, पाकिस्तान में एक बिल लाया गया है जिसमें कुलभूषण जाधव को अपील करने का मौका दिया जाएगा। बेसिकली कुलभूषण जाधव नेवी से रिटायर्ड ऑफिसर हैं और इनको पाकिस्तानी मिलिट्री कोर्ट के द्वारा डेथ सेंटेंस दे दिया गया था और ये चार्जेस लगाए थे कि ये यहाँ पर जासूसी कर रहे थे, एस्पियोनेज कर रहे थे और टेररिज्म एक्टिविटीज़ को बढ़ा रहे थे। अप्रैल 2017 का ये वर्डिक्ट है।
इस वर्डिक्ट को फिर बाद में इंडियन गवर्नमेंट ने चैलेंज किया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, और वहाँ पर चैलेंज करने के बाद में ये कहा कि भाई इंडियन मतलब इंडिया के ओपिनियन भी देखे और पाकिस्तान के ओपिनियन भी देखे, तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने ये कहा कि कुलभूषण जाधव को पूरी कॉन्सुलर एक्सेस प्रोवाइड की जाए, एक तो कि वहाँ पर पाकिस्तान में जो भी एम्बेसी है या फिर जो भी हाई कमिश्नर है इंडिया के, उनसे बातचीत की करने का मौका मिले और ख़ुद को अपने आप को डिफेंड करने का पूरा मौका मिले। तो ऐसे में पाकिस्तान की सरकार पर एक दबाव था इंटरनेशनल, तो उसके चलते पार्लियामेंट में ICJ review and reconsideration bill 2020 जो था उसको थर्सडे को लाया गया, और वो कहीं ना कहीं आप देखोगे एक पुश किया जा रहा है कि कैसे भी करके कुलभूषण जाधव को अप्रूवल दिया जाए। वो आप जानते हो, आप पाकिस्तान में रॉग नेशन है, वो थोड़ा सा प्रेशर तो है, पर इंटरनेशनली आप देखोगे तो पाकिस्तान के ऊपर एक तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का प्रेशर है, दूसरा इंडिया के साथ में जो रिलेशंस इंप्रूव करना चाहता है इंडिया पाकिस्तान, या फिर जो स्टेटमेंट्स अभी सीज फायर के निकलना, दूसरी तरफ जो है वो बोल रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो इंडिया के साथ में रिलेशन अच्छे करना चाहता है, पर अगर आप 5 अगस्त 2019 का जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जो आपने रिवोक किया आर्टिकल 370 के अंडर में जम्मू कश्मीर को जो स्पेशल स्टेटस दिया हुआ था उसको री इंट्रोड्यूस करो या फिर आप उसको उस पर काम करो, जम्मू कश्मीर का जो स्टेटहुडशिप है वो री इंट्रोड्यूस करो, ऐसे कंडीशंस लगा रहा है। पर फिर भी अगर Hague based international court of justice की जो रूलिंग है उसको अगर मानी जाती है तो ऐसे में ये चीज़ कहीं ना कहीं प्रोग्रेसिव कंसिडर की जा सकती है। ठीक है, तो ये मुद्दा था। आगे चलते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाता है एक्सप्लेन पेज से कि महाराष्ट्र कैसे हेरिटेज ट्रीज डिफाइन कर रहा है, जानते हैं और क्यों। देखो, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा एक बिल इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका नाम है Maharashtra urban area protection and preservation of trees act 1975। देखो वहां पर है, उसमें अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया जा रहा है जिसमें एक कॉन्सेप्ट आ रहा है हेरिटेज ट्री। इसका मतलब ये हो गया वो ट्रीज जिनकी उम्र 50 साल या इससे ज़्यादा है या फिर उनकी बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंस रही है, बॉटनिकली भी देखो या फिर ट्री की जो रेयरिटी है बहुत कम है वो स्पीसी, उसके चलते, या हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस देखे जाएंगे, रिलीजियस इंपॉर्टेंस देखी जाएगी, पौराणिक परिस्थितियों के हिसाब से उनकी क्या इंपॉर्टेंस थी, सांस्कृतिक परिस्थितियों में क्या इंपॉर्टेंस है, तो उन सभी चीज़ों को देख करके फिर हेरिटेज ट्री जो है वो डिफाइन कर दिया जाएगा। अब हेरिटेज ट्री होने के चलते क्या हो जाएगा, ये एक एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की अप्रोच है जिसमें देखो एक महाराष्ट्र ट्री अथॉरिटी के तौर पे एक लोकल सिविक बॉडी है वो भी स्टैब्लिश की जाएगी और साथ में एक काउंसिल भी होगी जो कि मेन डिसीजन लेगी इन ट्रीज के प्रोटेक्शन से संबंधित। तो ये है मेन प्रोविजन। अब करने के लिए क्या किया जा रहा है वो देखते हैं। आप देखो देखो क्लाइमेट चेंज डिपार्टमेंट है महाराष्ट्र में, स्टेट क्लाइमेट चेंज डिपार्टमेंट, तो उनके द्वारा इस एक्ट को इंप्लीमेंट किया जा रहा है और उसी के तहत ये काम करना है। तो लोकल ट्री अथॉरिटीज़ हैं वो कहीं ना कहीं ट्री सेंसस करेगी, उसमें ये देखा जाएगा कि हेरिटेज ट्री कौन से हैं और कौन से ट्रीज हैं जिनको फॉल किया जा सकता है या काटने के लिए अलाउ किया जा सकता है। तो ऐसे में ट्रीज की काउंटिंग हो पाएगी। आप ध्यान रखना अर्बन एरियाज के लिए है ये मेनली।
इससे आगे पूछा जा, देखा जा रहा है कि किस बेसिस पे आप ट्रीज को डिटरमाइन करोगे कि हाँ उम्र कितनी है। तो उम्र जानने के लिए डेंड्रोक्रोनोलॉजी करके एक मेथड यूज होता है, डेंड्रोक्रोनोलॉजी, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जो पेड़ के अंदर, पेड़ की जब कटाई, अब कभी आपने एकदम एकदम सेक्शनली कटा हुआ पेड़ देखा हो तो आपने नोटिस किया होगा इस तरीके से पेड़ के चारों तरफ यूं तने में रिंग्स बनी हुई होती हैं। उन रिंग की काउंटिंग के बेसिस पे एज का पता लगाया जाता है कि पेड़ कितना बूढ़ा है, ठीक है। तो ऐसी परिस्थिति में 50 साल से ज़्यादा उम्र का हो गया ना पेड़, तो ऐसे में वो हेरिटेज में कंसिडर होने लग जाएगा और उन्हीं सैंपल्स के बेसिस पे किया जाता है। अब देखो, हर एक पेड़ की उम्र काट उम्र देखनी है तो पेड़ को काटना तो सही नहीं होगा, नहीं तो पेड़ खत्म हो गया। तो उसमें क्या किया जाता है कि जो रिंग्स हैं वहाँ से रिंग्स हैं या फिर कोर सैंपल है वो कलेक्ट किया जाता है बोरर का यूज़ करके, मतलब एक ड्रिल मशीन होती है उसका होल करके, फिर उससे रिंग काउंटिंग कर ली जाती है, फिर उसके बाद में उस होल को वापस पैक कर दिया जाता है जिससे कि बीमारियां ना हो। तो ऐसे में देखोगे एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट जो है वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के कंसल्टेशन के साथ में ट्री की एजेस जो है वो एज का पता कर लेगा। फिर इसके बाद में आ जाता है कि ये जो हेरिटेज ट्री का कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट क्यों लाया गया। इसके पीछे देखो ये है, एक तो स्पेशल प्रोटेक्शन दी जा सके ट्रीज़ का। अब आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा डेवलपमेंट के नाम पे डिटेरियोरेशन हो रहा है। इसके अलावा अभी तक तो क्या है कि कोई भी एक ट्री अगर काटता है तो उस इंडिविजुअल को एक दूसरा प्लांट लगा देना होता है। तो ऐसी परिस्थितियों में एक के बदले एक। अब कॉन्सेप्ट क्या किया जा रहा है कि जितनी उस पेड़ की उम्र है जिसको आप काट रहे हो, उस उम्र के इक्वलेंट आपको नंबर्स में प्लांटेशन करनी पड़ेगी, और प्लांट भी होगा ना उसकी हाइट आपको कम से कम भी छः से आठ फीट हाइट का लगाना पड़ेगा। और ये ध्यान रखा जाएगा कि वो जो प्लांट आप नया लगा रहे हो वो कम से कम सात साल तक सर्वाइव करे, ये भी इंश्योर करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं एक इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए या फिर अर्बन एरियाज में डेवलपमेंट के नाम पे जो पेड़ों की अंधाधुंध कटाई होती है उसको कॉम्पनसेट किया जाए। देखो कॉम्पनसेटरी रूल्स की अगर बात करें तो वहाँ पर प्रोविजन है कि जितने पेड़ काटे गए उतने आप लगा दो। ट्री अथॉरिटी ने अपनी तरफ से एक प्लान सेटअप किया था 1976 में कि कॉम्पनसेशन रेशो है थोड़ा बढ़ा दिया, और वो ये कहा कि एक के बदले तीन पेड़ लगाने पड़ेंगे। अब क्या कर दिया जाएगा कि अब आपको अगर बावन साल की उम्र का पेड़ अगर आप काटते हो तो आपको बावन पौधे लगाने पड़ेंगे, और वो भी पाँच छः से आठ फीट की हाइट का, और वो सात साल का सर्वाइवल होना चाहिए उनका मिनिमम, और साथ में जियो टैगिंग भी की जाएगी उन ट्रीज़ की। इससे क्या होगा, पता पड़ जाएगा कि किस इंडिविजुअल ने ये पेड़ लगाया था, किसकी जिम्मेदारी है ये, और ये पेड़ अगर सर्वाइव कर गया that's okay, नहीं कर रहा है तो उसको फिर बाद में हर्जाना देना पड़ेगा। और आप देखोगे अगर इलीगली कोई वहाँ पर पेड़ काटेगा ना तो उसको पाँच हज़ार रुपये की बजाय अब एक लाख रुपया पर ट्री का फाइन लगाना शुरू कर दिया गया है।
महाराष्ट्र के अंदर। ठीक है, इसके अलावा इकोनॉमिक वैल्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि भाई अगर पेड़ पौधों के ऊपर आप फाइन लगाते हो एक पेड़ को काटने का, तो वो कैसे कैलकुलेट करोगे? तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। एक पेड़ जो है वो आपको ऑक्सीजन सप्लाई देता है, इसके अलावा कार्बन को सीक्वेस्टर करता है, that means carbon जो है एनवायरनमेंट में उसको एब्जॉर्ब करता है, तो ग्लोबल वार्मिंग को भी कंट्रोल करने का, एनवायरमेंटल रेगुलेशन का भी काम करता है। बहुत सारी सर्विसेज भी आपको मिलती है इससे एनवायरनमेंट मतलब ट्री से, इनसे। तो ऐसे में आप इकोनॉमिक वैल्यू को अगर डिटरमाइन करो तो एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव यहाँ पर आ जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने मार्च में इसी साल ये कहा इस इशू को कि एक ट्री की अगर वैल्यू आप कैलकुलेट करो तो केवल लकड़ी की कैलकुलेट मत करो, आपको इससे भी ज़्यादा समझना पड़ेगा। अगर एक पौधा डेढ़ सौ साल तक अगर रहता है तो उस पौधे को अगर आप किसी भी डेवलपमेंट के नाम पे काट दोगे तो उसका जिम्मेदार कौन? वेस्ट बंगाल से रिलेटेड एक केस है। तो ऐसे में आपको एक मैकेनिज्म प्रिस्क्राइब करने की ज़रूरत है जहां पर आप इंट्रिंसिक और instrumental values of the tree can be calculate, that means कि कैन बी कैलकुलेटेड। सिंपल सी बात है, इंट्रिंसिक का मतलब तो हो गया कि पेड़ की लकड़ी की क्या वैल्यू है। दूसरा इंस्ट्रूमेंटल का मतलब कि वो ऑक्सीजन पॉइंट ऑफ व्यू से देखो या फिर carbon sequestration point of view से देखो, इकोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, इन सारी चीज़ों को देखो। और, और भी पर्सपेक्टिव अगर आपके आते हैं, जैसे कि आप ब्यूटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो या environmental regulation point of view से देखो, तो ऐसे में वैल्यूएशन ज़्यादा होना चाहिए। तो, तो ओवरऑल इसी चीज़ को ध्यान में रख के फाइन कितना कर दिया इलीगल कटिंग का, पाँच हज़ार रुपये एक पेड़ की जो इलीगल कटिंग होती थी उसका एक लाख रुपए तक कर दिया गया है फाइन। महाराष्ट्र में स्टेट ट्री अथॉरिटी स्टैब्लिश की जाएगी जो कि ट्री कवर को इंक्रीज करने का काम करेगी। और साथ में ये भी देखा जाएगा वहां पर कि एक साथ अगर दो सौ पेड़ों को काटा जा रहा है जिनकी उम्र पाँच से ज़्यादा है और साल है, तो ऐसे में ट्री अथॉरिटी जो है वो वो पूरा पूरा वहाँ पर देखेगी। साथ में दो सौ पेड़ पाँच के हिसाब से हज़ार पेड़ पौधे उनको लगाने पड़ेंगे, पहली चीज़ तो। उसके अलावा और जो कंपनसेशन लेना होगा वो, साथ में एक चीज़ और कि मान लो कई होशियार लोग होते हैं कि मान लो कि एक एरिया है जहाँ पर वो हज़ार पेड़ों को काटने का प्रोजेक्ट लेकर के आ रहे हैं, तो ऐसे में क्या करेंगे वो कि दो सौ दो सौ के पैचेस में डिवाइड कर देंगे, फिर काटना शुरू कर देंगे। तो ऐसे में वो क्या करेंगे, ज़्यादा स्ट्रिक्ट जो ऑब्जर्वेशन होगी रूलिंग्स की उनसे वो बच पाएंगे। तो ऐसी चीज़ों पर भी नज़र गड़ा के रखी जाएगी। और अल्टीमेटली टारगेट क्या है, महाराष्ट्र में सिटीज़ में जो ग्रीन बेल्ट है उसको ओवरऑल एरिया का थर्टी थ्री परसेंट तक इंक्रीज करना है। ठीक है, तो ये था इस मुद्दे में। आगे चलते हैं, फिर आ गए हम इकोनॉमी पेज पे। इकोनॉमी पेज पे देखो, एक तो है ट्विटर से रिलेटेड कि गवर्नमेंट के द्वारा या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के द्वारा ट्विटर को ये कहा जाता है, कहा गया है कि आप उन यूज़र्स को मेल करो, मैसेज करो उनके नाम बता दिए गए, उन यूजर्स को आप मेल करो जो कहीं ना कहीं अपनी पोस्ट डालते हैं जिनके चलते कहीं ना कहीं सरकार को प्रॉब्लम है या देश की सॉवरेनिटी या फिर इंटेग्रिटी को कोई इशू आ सकता है, सिक्योरिटी के लिए थ्रेट बन सकता है। तो ट्विटर ने उन यूजर्स को मैं मेल कर दिया कि भाई आपके अकाउंट को सस्पेंड करने के लिए हमें ऑर्डर्स आए हैं लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के द्वारा। तो ऐसे में जो नए कानून अभी आए हैं IT rules ethics के वाले, ये जो 2021 में 26 मई से जो इंप्लीमेंट होने शुरू हुए हैं, तो उसको लेकर के ये पूरी चीज़ें हैं। तो ऐसे में ये ministry of electronics and information technology के एम्बिट में ये काम करता है, वो चीज़ें यहाँ पर बताई हुई है, क्योंकि इस मुद्दे को हम डिटेल में Discuss कर चुके हैं, ज़्यादा हम नहीं देखेंगे। सिमिलरली कोविन प्लेटफॉर्म, जहां पर वैक्सीन से रिलेटेड पूरा डिटेल अवेलेबल है, किसने वैक्सीन ले लिया, कितने कोरोना केसेज हैं, उसके डेटा के लीक से संबंधित एक पॉइंट आ चुका है जिसको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री ने हैंडओवर कर दिया सर्ट इन को, जो computer emergency response team India I N CERT In जो है उसको ये कहा है कि आप इन्वेस्टिगेट करो कि कौन है ये साइबर अटैक करने वाले, और साथ में साइब ये सर्ट इन जो है एक नोडल एजेंसी है जो कि साइबर अटैक्स को इन्वेस्टिगेट करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, जो साथ में नेगोशिएट करती है या फिर एंगेज करती है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में दूसरे कंट्रीज़ की इसी तरीके की एजेंसी जो कि साइबर रिलेटेड इश्यूज को टैकल करती है या फिर डोमेस्टिकली जो दूसरी एजेंसीज काम कर रही है वो। तो पॉइंट आपके लिए है सर्ट इन के बारे में डिटेल आप पढ़ोगे। इसके अलावा नेक्स्ट है कि देखो अप्रैल में इन, जो इंडस्ट्रियल आउटपुट है वो कर्व के चलते थोड़ा सा डिक्लाइन कर गया, पर पिछले साल के कंपैरिजन में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। वजह क्योंकि अप्रैल 2020 में एकदम पूरा लॉकडाउन गया था तो कोई इंडस्ट्रियल एक्टिविटी नहीं थी, पर अब की बार चलो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ को तो अलाउ किया था ना, तो ऐसे में तो यहाँ पर पॉइंट ये है कि index of industrial production IIP, इसके बारे में पूरी डिटेल गेन कर लेना। इसकी अभी डिटेल रिलीज की गई है एनएसओ नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा। तो आईआईपी के बारे में आपको पूरी डिटेल लेनी है, इस पर क्वेश्चन बन सकता है कि कोर सेक्टर का कितना वेटेज है, कब से रिलीज होना शुरू हुआ है, ये मंथली होता है, सिक्स मंथ मतलब बाई बाई मंथली होता है, या किसी भी तरीके से आप वो डिटेल देखोगे। फिर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, उसके बारे में आप नोट कर सकते हो, या फिर एक इंफॉर्मेशन हमारे लिए कि करेंसी एसेट्स जो हैं वो तो देखो राइज हो गए। अगर फॉरेक्स की बात करें, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की बात की जाए ना, तो करेंसी एसेट्स जो हैं वो राइज हो रहे हैं, जिसमें फॉरेन एक्सचेंज करेंसी की बात की जाए, फॉरेन करेंसी एसेट्स की, तो वो 28 मई 2021 को कितने थे, 553 बिलियन, जो कि इंक्रीज होकर के हो गए 560 बिलियन, बहुत ज़्यादा अपने आप में। इसके अलावा आप देखोगे इधर यूएस डॉलर की बात हो रही है ये। सिमिलरली गोल्ड की बात करो तो गोल्ड डिक्लाइन कर गया है, 38,106 से डिक्लाइन करके कितना हो गया, 37,604 million US dollar. Similarly SDR special drawing rights जो कि आईएमएफ के द्वारा आते हैं, ठीक है, आईएमएफ की करेंसी है, वैसे वैसे ये करेंसी है नहीं, पर एक तरीके से बहुत सारी करेंसीज का पूल है जिसके बेसिस पे जिस जिस कंट्री का जितना वेटेज है इंटरनेशनली, उस वेटेज के अकॉर्डिंग आईएमएफ में वैल्यू वेटेज मिलता है और उसी के बेसिस पे उसके करेंसी का कंट्रीब्यूशन देख करके एसडीआर फाइनल आउट होता है, जिसको बोलते हैं स्पेशल ड्राइंग राइट्स। उनकी अगर बात करें तो वो भी 1515 से डिक्लाइन करके 1513 हो गए। और रिजर्व ट्रेंचेज पोजीशन की बात करें मान लो कि कोई दूसरे और जो एसेट्स हैं जिनको रख करके सरकार अपने आप में फॉरेक्स बोलती है। तो ओवरऑल अगर फॉरेन एक्सचेंज की बात करो आपकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास में, तो 605 बिलियन डॉलर्स का हमारे पास में फॉरेन एक्सचेंज हो गया है, जो कि फर्स्ट टाइम इतना हुआ है, 600 बिलियन डॉलर को क्रॉस किया है हमारे यहाँ पर, ठीक है। तो यह आर्टिकल है, इसको आप ध्यान से ज़रूर देखोगे। फिर लास्ट में पॉइंट आ जाता है टैक पॉलिसीज़ को लेकर के, ये बार बार बोला जा रहा है कि जो आपने नए IT rules introduce किए हैं, बोले उनको विड्रॉ करो सिविल सोसाइटी के द्वारा, ये बोला जा रहा है। वो तो देखते हैं अभी विड्रॉ होने के चांसेस हैं नहीं। इसके अलावा और समरी देखते हैं, देखें फिर फ्रंट पेज पे देखें तो देखो कोवैक्सीन जो है भारत बायोटेक का वैक्सीन कैंडिडेट, उसको यूएसए के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने अप्रूवल नहीं दिया है इमरजेंसी यूसेज ऑथराइजेशन के लिए, ईयूए जिसको बोला जाता है। इसको ये बोला गया है कि आप और एविडेंस इकट्ठे करो और फिर आपको फुल अप्रूवल ही मिलेगा, मतलब इमरजेंसी के लिए प्रोविजंस नहीं है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये सेटबैक है। देखो वैसे तो हमारे यहाँ पर भी जैसे फाइज़र आई है, मॉडर्न आई है, तो इनको डायरेक्ट अप्रूवल थोड़े ना मिल गया। इन कंपनीज को भी तो बोला गया है ना आप हमारे यहाँ पे ट्रायल करो और एविडेंसेस लेकर के आओ कि आपका वैक्सीन जो है वो ख-, मतलब खतरनाक साबित नहीं होगा। तो ऐसे में वही चीज़ यहाँ पर अप्लाई है। फिर इसी चीज़ को लेकर के हम चलते हैं सीधा अब Explained page पर, वहाँ पर भी एक आर्टिकल है, उससे लिंक करते हैं इसको। ये देखिए कि कोवैक्सीन को अप्रूवल नहीं मिला तो क्या प्रॉब्लम है। तो देखो बात ऐसी है, जब तक अप्रूवल नहीं मिलता तब तक हमें वहाँ पर वैक्सीन शॉट्स नहीं दे पाएंगे, नंबर वन। दूसरा, हम हमसे इस यूएसए से पहले ब्राज़ील में भी कोवैक्सीन को बिल्कुल एक बार मना किया हुआ है कि भाई आपकी जो वैक्सीन प्रोड्यूसिंग प्रैक्टिसेस हैं वो सही नहीं है, वो कहीं ना कहीं वैक्सीन को ज़्यादा खतरनाक बना देती है, तो ऐसे में अप्रूवल नहीं मिल रहा। तो देखने वाली बात यह है, ट्रायल्स करने पड़ेंगे इनको, फिर उसके बाद में अप्रूवल मिल सकता है, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पे बताई हुई है। इसके अलावा ये बताया हुआ है कि कोविड का जो वायरस है ना, वो हॉस्पिटल्स में सरफेसेस भी, भी रह पा रहा है, अब ख़त्म नहीं हो रहा है। तो ये तो देखो सीधी सी बात है, हॉस्पिटल जो हैं वो सबसे बड़े स्प्रेडिंग पॉइंट बन चुके हैं अभी। तो ऐसे में हॉस्पिटल जाना, फिर वहाँ पर पेशेंट के साथ में रुकना, वो ज़्यादा खतरनाक साबित हो रहा है। चलते हैं इसके अलावा दूसरी कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लेते हैं जिनकी हमें समरी लेनी है। सरकार के पास में फिस्कल डेफिसिट इतना हो गया है कि सरकारी डिपार्टमेंट में काम करने वाले जो इंडिविजुअल्स वो ट्रैवल करें या कोई एडवर्टीजमेंट में पैसा लग रहा है या ओवर टाइम पे जो पैसा मिलता है उसको कट करने की बात की है 20% से, वजह सरकार के पास में पैसा नहीं है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ चुकी है। इसके अलावा गुजरात सरकार ने नरेगा को प्रेज किया है कि बोला माइग्रेंट क्राइसिस के चलते जो लोग घरों में आए हैं वापस अपने रोज़गार को छोड़ करके, उन लोगों की ज़िंदगी बचाने में नरेगा ने बहुत हेल्प की है। तो आपके लिए जो काम है वो ये नरेगा स्कीम से संबंधित आपको डिटेल्स गेन करनी है, इस पे क्वेश्चन बन सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप देख सकते हो यहाँ पर जोधपुर में जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनको वैक्सीन मिलनी शुरू हो गई। और आपने देखा होगा नीति आयोग के वाइस चेयरमैन हुआ करते थे अरविंद पन, पनगड़िया जी, उनके ही ब्रदर हैं ये डॉक्टर अशोक पनगड़िया। इनको कोविड कॉम्प्लिकेशन हो गई, उसके चलते इनकी डेथ हो गई। ये पद्मश्री अवार्डी हैं, इनको मिला हुआ है ये पद्मश्री अवार्ड। ठीक है, गंगानगर में गर्मी पड़ने लगी, वो इतना काम का नहीं है। आगे चलते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने लताड़ क्वेश्चन लगाए हैं कि भाई आपने अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स से रिलेटेड डेटाबेस को इकट्ठा करना था, वो क्यों नहीं किया। अलग अलग सरकारों से सवाल पूछे जा रहे हैं इसमें, ठीक है, तो उसी से रिलेटेड है, ज़्यादा कुछ इतना काम का है नहीं। बाकी आप देख सकते हो यहाँ पर ये कि वेल कनेक्टेड जो मेट्रो सिटीज़ है ना, उनमें ज़्यादा खतरा है कि वैक्सी ये जो कोविड का इन्फेक्शन है वो ज़्यादा स्प्रेड हो जाए। जैसे यहाँ से मुंबई से अगर तिरु तिरुपति कोई आता है या बेंगलुरु कोई आता है तो ढाई टू पॉइंट थ्री एट डेज़ के अंदर स्प्रेड हो गया। फिर यहाँ से बेंगलुरु से टू पॉइंट थ्री एट डेज़ में दिल्ली तक वायरस पहुँच जाएगा। तो आप देखो इस लूप से भी कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दिन के अंदर तो ये केस, ये मुद्दा जो वो ये कहीं ना कहीं पहुँच जाता है कहाँ पे, बड़ी बड़ी मेट्रो सिटीज़ में। देखो पानीपत में कस्टोडियल डेथ हुई है, कस्टोडियल डेथ मतलब अंडर कस्टडी एक इंडिविजुअल और उसकी डेथ होना। ये देखो हमारे जुडिशियल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में एक धब्बा ही है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, तो उसकी देखो इन्वेस्टिगेशन हो रही है, वो समथिंग है ही। इसके अलावा देखो और तो कुछ मुझे लगता नहीं कुछ इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड पेज पे कुछ ज़्यादा इतना है नहीं। वर्ल्ड पेज पे अगर आप देखो तो केवल एक पॉइंट है, हज़ारा कम्युनिटी पे भी अब देखो अटैक होने लग गए हैं। अफगानिस्तान में देखो मल्टी मल्टी एथनिसिटी के लोग रहते हैं, तो हज़ारा कम्युनिटी के जो लोग हैं वो तालिबान के रूल को देखो एक्सेप्ट करने के लिए बिल्कुल रेडी नहीं है। अब उन पर भी अटैक करने शुरू कर दिए हैं हज़ारा कम्युनिटी ने। इधर आप देख सकते हो हांगकॉन्ग ने लगा हांगकॉन्ग में लगातार चाइना अपना पकड़ बनाने के लिए अभी चाइनीज सिक्योरिटी लॉ के तहत हांगकांग में बनने वाली मूवीज़ को अब सेंसर किया जाएगा, जो कि हो सकता है कि बहुत ही ज़्यादा गलत साबित हो। रीज़न कि हांगकांग एक लिबरल कंट्री है, एक कह सकते हो डेमोक्रेटिक मैनर में काम करने वाला कंट्री है, तो वहाँ पर freedom of speech and expression ये है, जबकि चाइना एक अथॉरिटेरियन, एक कम्युनिस्ट रिजीम है, तो वो कहीं ना कहीं वहाँ पर उस फ्रीडम को कर्ब करना चाह रहे हैं। सिमिलरली यहाँ पर आप देखो कि मिलिट्री ऑफिसर्स को अगर कोई डिफेम करे, कोई उनकी बात को क्रिटिसाइज़ करे, तो चाइना में अब उनको सज़ा होने लग जाएगी। तो ऐसे तो तरीके से वहाँ पे काम हो रहे हैं। अल सल्वाडोर का मुद्दा हमने देख लिया था, क्रिप्टो करेंसीज को फर्स्ट कंट्री जिसने अल जिसने लीगल टेंडर डिक्लेयर किया है अल सल्वाडोर, बात कर ली हमने। ठीक है, तो डिस्कशन में देखो इतना ही है। Thank you very much for watching this video.